हे जंकीज, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेक जगत की कुछ ऐसी घटनाओं के बारे में जो पिछले हफ्ते घटी हैं। और मेरे हिसाब से यार देखो, न्यूज़ की जो फ्रिक्वेंसी है वो हमें बढ़ानी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि जो भी न्यूज़ होती है ना, वो एक हफ्ते की न्यूज़ एक वीडियो में कवर नहीं हो पाएंगी, बहुत सारी न्यूज़ हो जाती हैं। तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि हर दो तीन दिन में आपको ऐसे ही बना बना कर देता रहूँगा। तो इसीलिए अब से इस Tech news का नाम सैटरडे वीकली न्यूज़ नहीं रहेगा, बल्कि कुछ और देख लेंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं हम अपनी पहली न्यूज़ के बारे में। तो पहली न्यूज़ हमारी आ रही है Facebook की तरफ से। Facebook एक ऐसे फीचर के ऊपर काम कर रहा है जिसकी मदद से वो लोग अपने Facebook का जो फीड होता है उसी के अंदर जो न्यूज़ सब्सक्राइबर्स हैं ना, जैसे बहुत सारे न्यूज़ पब्लिशर्स हैं जैसे Apple न्यूज़ प्लस और उसके जैसे दूसरे भी, जो लोग पेड सर्विस देते हैं, मतलब वो लोग अपने कस्टमर से पैसा लेते हैं न्यूज़ देने के लिए। <laughs> अब आप बोलोगे कि भाई ये न्यूज़ तो हमें फ्री में भी मिल जाती है, तो यार उन्हें ऐसी न्यूज़ नहीं देखनी, उन्हें ढंग की न्यूज़ देखनी और उन्हें न्यूज़ पढ़ते टाइम रूपा चड्डी की ऐड भी नहीं देखनी। तो इसी वजह से बहुत सारे लोग न्यूज़ सब्सक्रिप्शन का भी पेमेंट करते हैं। तो ऐसे में Facebook इन न्यूज़ एजेंसीज के साथ मिलकर इनके साथ एक ऐसा फीचर लाने वाला है जिसकी मदद से लोग Facebook के ऊपर ही अपने जितने भी न्यूज़ वगैरह आर्टिकल्स हैं उसको अपने फीड में ही देख पाएंगे और वहीं से वो लोग शॉर्ट में, मतलब ज़्यादा अच्छे से कम टाइम में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रिटेन कर पाएंगे। इसमें जो आपका Facebook अकाउंट होगा और जो आपका न्यूज़ अकाउंट होगा, ये दोनों आपस में मर्ज हो जाएंगे और उसके बाद आप इस फीचर का फ़ायदा उठा सकते हो। लेकिन अभी ये टेस्टिंग स्टेज में है और टेस्टिंग स्टेज में ये पता चला है कि जितने भी टेस्टर्स के ऊपर ये फीचर दिया गया है ना, तो उन लोगों की जो न्यूज़ क्लिक्स हैं, मतलब जितनी न्यूज़ पर वो लोग क्लिक करके उसे पढ़ते हैं, उसका रेट जो लोग इस फीचर को नहीं यूज़ कर रहे उससे 111 गुना ज़्यादा है। तो Facebook के लिए बहुत ही अच्छा साबित हो रहा है। और ये तो तब है जब केवल एक न्यूज़ पब्लिशर ने Facebook के साथ कोलैब किया है। जब ये सारे के सारे पेड न्यूज़ पब्लिशर्स Facebook के साथ कोलैब कर लेंगे तो ये फीचर और भी ज़्यादा इनहेंस हो जाएगा। तो अब देखते हैं कि फ्यूचर में इसका क्या होने वाला है। फिलहाल तो ये टेस्टिंग स्टेज में ही मौजूद है। बात करें अगर अगले अपडेट की, तो टिकटॉक के लिए जैसा ये साल 2020 सबके लिए रहा है ना, उससे हज़ार गुना ख़राब ये साल रहा है टिकटॉक के लिए। जब इंडिया ने चाइना के 59 ऐप्स बैन किए थे, उससे कुछ ही टाइम पहले केविन मेयर ने सीईओ एज अ सीईओ टिकटॉक को ज्वाइन किया था। उन्होंने सोचा कि इतनी तेज़ी से ग्रो करने वाली कंपनी को मैं और भी तेज़ी से ग्रो करूंगा, लेकिन शायद उनकी किस्मत बहुत ही ख़राब रही। जैसे ही उन्होंने ज्वाइन करा उसके कुछ ही टाइम बाद ये सारे ऐप्स इंडिया से बैन हो गए। और इंडिया से बैन होने पर उन्हें सबसे बड़ा झटका इसलिए लगा क्योंकि पूरे दुनिया में टिकटॉक की जो सबसे ज़्यादा ऑडियंस थी वो इंडिया में थी। अब ये कोई प्राउड वाली बात नहीं है, इस पर शर्म आनी चाहिए कि टिकटॉक जैसी ऐप्स को इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज़ करा जाता था। मतलब समझ लो कितनी बेरोज़गारी है। तो इन सब को देखते हुए केविन भैया कह रहे हैं कि भैया देखो मुझसे नहीं हो पाएगा, हमारे बस का बात नहीं है ये। तो उन्होंने सीधा सीधा रिज़ाइन कर दिया, मतलब अपनी पोस्ट छोड़कर वो नीचे किसी और पोस्ट पर काम करने के लिए आ गए हैं। तो अब देखते हैं कि टिकटॉक का फ्यूचर क्या होता है। वैसे मैं तो यही उम्मीद करता हूँ कि भाई इंडिया में तो नहीं आना चाहिए, बाकी कहीं भी आता रहो, जो मर्जी करना हो करो, इंडिया में नहीं आना चाहिए। वैसे आ भी गया तो क्या हुआ, हक तो लोग रील पे भी रहे हैं।
अगली न्यूज़ की बात करें तो ये आ रही है ransomware attack के मामले में। Ransomware attack जिसको नहीं पता, तो देखो होता क्या है कि बहुत सारे जो हैकर्स होते हैं वो लोग किसी कंपनी का कोई डेटा, जैसे मान लो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, उसमें जो भी डेटा है, जो भी फाइल्स हैं, उसको वो लोग एनक्रिप्ट कर देते हैं, मतलब उसको हैक करके उसको एनक्रिप्ट कर देते हैं। एनक्रिप्ट करने का मतलब होता है, जैसे मान लो ये अतुल लिखा हुआ है, तो इसको वो लोग चेंज करके कुछ ऐसी फॉर्म में लिख देंगे। अब वो लोग कंपनी से बोलेंगे कि भैया अगर आपको अपना डेटा चाहिए वापस तो हमें पैसे दे दो, हम आपका जो डेटा है उसको वापस से वैसा कर देंगे जैसा पहले था। तो ऐसे ही हाल ही में कैनन पर भी और दूसरी कंपनीज पे भी बहुत सारे ransomware attack हो चुके हैं। तो बिल्कुल वैसा ही केस होने वाला था tesla के ऊपर भी। तो अब देखो हुआ क्या, सत्ताईस साल का एक रशिया का लड़का आइगोर विच, ये गया यूएस में घूमने और वहां घूमते घूमते इसने tesla के एक एम्प्लॉय जो कि रशिया का ही था, तो रशियन रशियन भाई भाई, इस पॉलिसी पे उसने उसे अपना दोस्त बना लिया। अब कुछ टाइम बाद आइगोर ने रशिया का जो एम्प्लॉय था उससे बोला कि भाई एक काम कर, तो एक मिलियन डॉलर मैं तुझे देने वाला हूँ, एक काम कर दे बस, tesla की एक पर्टिकुलर लोकेशन पर एक वो है साइट है, वहाँ पर जा और वहाँ के जो मेन सिस्टम है उसको एक दूसरे सिस्टम से कनेक्ट कर दे जिसको मैं कह रहा हूँ, और मैं तुझे एक मिलियन डॉलर दूंगा। लेकिन भाई वो जो एम्प्लॉय था वो मतलब बहुत ही सही बंदा था, उसने क्या करा, उसने उसकी मदद करने के बजाय उसे रिपोर्ट कर दिया। तो जो आइगोर भैया हैं वो पुलिस के पास हैं और tesla और वहाँ की गवर्नमेंट अब दोनों के दोनों मिलकर उसके जितने भी लिंक्स जुड़े हुए हैं, जितने भी उसकी पूरी एजेंसी या जो भी उनका सट्टा वगैरह है, उन सबको ढूंढने की कोशिश में लगे हुए हैं। अगली जो अपडेट आ रही है वो आ रही है Apple की तरफ से। उसने लॉसूट फाइल करी थी कि भैया ये तीस परसेंट हमारा कमीशन ले रहे हैं हमारे परचेज में से। तो इसमें कोर्ट ने कहा कि भैया देखो, तुमने जो पॉलिसीज़ हैं वो तुमने पढ़ी थी, उसमें लिखा हुआ था कि वो तीस परसेंट लेंगे, अब फिर तुम चेंज कर रहे हो तो भैया इसमें तो तुम्हारी गलती है। तो इस वजह से वो लोग Epic वाले केस हार चुके हैं। तो इसके बाद Apple ने क्या करा कि जो Epic का Developer अकाउंट था ना, जिससे वो लोग अपने गेम्स या जितने भी अपने सॉफ्टवेयर हैं वो सब पब्लिश करते थे, उस अकाउंट को ही बंद कर दिया है। तो अब जैसा कि Epic के बाद हमको पता ही चल गया कि Apple और ये जो गूगल है ये तीस तीस परसेंट चार्ज करते हैं, इससे पहले तो शायद पता भी नहीं था हमें। अब ऐसे में एंड्रॉयड में क्या है, एंड्रॉयड की पॉलिसी थोड़ी सी अलग है। उसमें अगर आप किसी गेम्स या फिर किसी इन चीज़ों में परचेस करते हो ना, तो ही जाके आपको तीस परसेंट देना पड़ता है। लेकिन Apple में क्या है, आप कहीं भी किसी भी ऐप में हो और उसमें इन ऐप परचेस कर रहे हो, मतलब उसमें ट्रांजैक्शन कर रहे हो, तो उसमें तीस परसेंट आपको देना ही देना पड़ेगा Apple को। तो अब ऐसे में क्या हुआ, बाहर इंडिया में तो होता नहीं है, बाहर ऐसे बहुत सारे इवेंट्स होते हैं Facebook के थ्रू ही, जिस पर आप पेमेंट करके उसकी लाइव स्ट्रीमिंग देख सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, उसको एक्सेस कर सकते हो पेमेंट करके। तो अब ऐसे में Facebook ने अपने ऐप में चेंज करा और वहाँ पर ये लिख दिया, मतलब एंड्रॉयड में तो उसने लिख दिया कि इस इवेंट का जितना भी पैसा है उसका हंड्रेड परसेंट सीधा ओनर के पास जाएगा। लेकिन आईओएस में जो Facebook का ऐप है उसमें उसने लिख दिया कि भैया इसका जितना भी पैसा है उसका तीस परसेंट Apple रखेगा। तो जितने भी डेवलपर्स इस चीज़ को डिस्प्ले पर दिखा रहे हैं, Apple ने उनसे कहा है कि भाई तुम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये चीज़ हमारे पॉलिसी के खिलाफ है। और कौन सी policy? Irrelevant information to the user. <laughs> देख रहे हो, मतलब ये पॉलिसी है Apple की कि कोई भी Developer अपने ऐप में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं दिखा सकता जो कि यूज़र के किसी भी काम की नहीं है। तो Apple के मुताबिक जो तीस परसेंट Apple ले रहा है ना, वो चीज़ यूज़र के किसी काम की नहीं है। तो अब देख लो कितनी लालची, मतलब Apple दो ट्रिलियन डॉलर पर पहुंचने वाली दुनिया की सबसे पहली कंपनी बन चुकी है, उसके बाद भी इतनी चिंदी चोरी। खैर शायद इसी मॉडल का यूज़ करके वो लोग दो ट्रिलियन डॉलर पर पहुंचे हैं। अब क्या कर सकते हैं, Apple तो Apple है। अगले अगर अपडेट की बात करें तो वो आ रही है वर्क फ्रॉम होम के सिनेरियो की तरफ से। आजकल हम सबको पता है दुनिया जितनी भी है वो सारी की सारी वर्क फ्रॉम होम पर डिपेंड होने लगी है। और बहुत सारी बड़ी कंपनीज जैसे TWITTER, TWITTER ने सबसे पहले लॉन्च किया था कि भैया हमारे जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके कुछ परसेंट वर्क फ्रॉम होम करेंगे। उसके बाद गूगल ने कह दिया कि भैया 2021 तक जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो लोग वर्क फ्रॉम होम ही करेंगे। और Facebook भी अब यही प्लान कर रहा है कि 2030 तक उसके most of the employees work from home ही होने लगे। मतलब एक तरह से देखा जाए तो इसमें सबका ही फ़ायदा है ना, एम्प्लॉयज़ अपने घर पे रह के काम कर सकता है और जो कंपनीज़ हैं उनको इंफ्रास्ट्रक्चर में इतना ज़्यादा पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ऑफिस बनाना, ना उन्हें खाना पीना देना, ना उनका देखभाल करना, इन सब में उनको ज़्यादा पैसा नहीं लगाना पड़ेगा। तो इसमें दोनों की विन विन सिचुएशन है। लेकिन ट्रिवैगो के जो सीईओ हैं उन्होंने कहा है कि ये चीज़ ज़्यादा लंबे समय तक सस्टेनेबल नहीं है। मतलब हाँ, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें ये चीज़ काम कर सकती है, लेकिन जैसे बहुत ही कोई क्रिएटिव प्रोजेक्ट है या फिर कोई बहुत ही बड़े-बड़े डिसीजन लेने हो तो उस टाइम पर फिजिकल इंटरेक्शन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, हमारे साइकोलॉजी के लिए भी और उस डिसीजन के लिए भी जिस पर चर्चा हो रही है। तो इसीलिए completely hundred percent work from home हमारे लिए सही नहीं है एक तरह से। वैसे ये मेरा नहीं, ये ट्रिवैगो के सीईओ का कहना है। अगले अगर अपडेट की बात करें तो वो आ रही है Xiaomi की तरफ से। तो जैसा कि आपको पता है Xiaomi बहुत सारे नई नई चीज़ें ट्राई करता रहता है। तो उसने अभी हाल ही में आपने सुना होगा कि वो अपने Underdisplay camera के बारे में बात कर रहा है, मतलब वो अपने Underdisplay camera के ऊपर काम कर रहा है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा रहेगा। तो हाल ही में उसने उसकी टेस्टिंग करी है और उसमें जो उसका थर्ड स्टेज है ना, जो थर्ड जनरेशन वाली technology है, उसमें बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट उसको देखने को मिली है। तो Xiaomi ने ये अनाउंस किया है कि अगले साल तक शायद हम अंडर डिस्प्ले जो कैमरा है वो सिस्टम कंज्यूमर के लिए ला सकते हैं, मतलब उसका मास प्रोडक्शन हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब देखो अगले साल क्या होता है। वैसे ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाने वाला हूँ, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपको हमारा नया सेटअप भी पसंद आया है तो इसके लिए भी एक लाइक तो ज़रूर बनता है। अगर वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले बटन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम ऐसे ही ज्ञान बांटते रहते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।